तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताना हूँ iOS के नए update के बारे में, जो कि है 15.6.1 का पब्लिक वर्जन है। अभी फिलहाल 16 का बीटा वर्जन भी चल रहा है, बट ये फिलहाल पब्लिक वर्जन को रोल आउट कर दिया गया है 15.6.1। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट update है सिक्योरिटी के हिसाब से और आपकी स्टोरेज के हिसाब से। ये बहुत ही शानदार फीचर है। हो सकता है कि आपके पास कुछ ज़्यादा एमबी का भी दिख रहा हो, अगर आपने इससे प्रीवियस वाले update को नहीं करा होगा तो हो सकता है आपको ज़्यादा एमबी या ज़्यादा जीबी का भी update दिख रहा हो। ये छोटा सा update है, 281 पॉइंट कुछ एमबी का ये update आया है। इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर सिक्योरिटी अपडेट्स को करा हुआ है। अगर आप सफारी यूज़ करते हैं या फिर कोई नेट सर्फिंग करते हैं तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा update, मतलब वही दो चेंजेस वहीं किए गए। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ तो आप यहाँ पर देख, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो नए update किए गए कर्नल को लेके। Kernel I available impact an application में able to execute advert code with kernel prevention, मतलब कि सॉफ्टवेयर से या <clears throat> मतलब कि यहाँ पर जो कर्नल से update किया गया है, अगर आप वहाँ पर सफारी को यूज़ करते हैं तो बैक में जो भी प्रोसेस होती है इसको कोई हार्म ना कर दे या फिर बोल सकते हैं कोई उसके साथ कुछ छेड़छाड़ ना कर दे, तो उसको यहाँ पर सिक्योरिटी को update किया गया है। साथ में नीचे एक वेब किट नाम से भी एक प्रोसेस होती है जिसको भी यहाँ पर update कर दिया गया है, या फिर बोल सकते हैं उसको भी सिक्योरिटी में update कर दिया गया। ये दो नए update यहाँ पर चेंजेस किए गए। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, मैं आपको दो स्क्रीनशॉट लगा के बता रहा हूँ। यहाँ पर अगर आप पहले की तरफ देखेंगे, मैंने update होने से पहले यहाँ पर update इसका स्टोरेज का मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिया था, जो कि मेरे पास अवेलेबल स्पेस थी 15.2.97 की यहाँ पर स्पेस थी मेरे पास, और यहाँ पर मॉडल मॉडम फर्मवेयर 1.7.01 था। और update होने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे, ये update होने के बाद मेरे पास update होने के बाद यहाँ पर जो मेरी अवेलेबल स्पेस है 15.98, मतलब कि थोड़ा सा सौ एम बी यहाँ पर बढ़ा हुआ है। और फर्मवेयर में यहाँ पर भी कुछ भी चेंजेस नहीं किया गया, मतलब कि फर्मवेयर वैसे की वैसे ही है। और यहाँ पर अगर आप स्टोरेज में आपको कुछ प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, बहुत सारे लोग स्टोरेज में प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, तो उसको भी यहाँ पर रेक्टिफाई कर दिया गया है। आप स्टोरेज में जाके देखेंगे तो आप ईजिली यहाँ पर देख सकते हैं, मेरे पास अदर में फिलहाल तो कोई डेटा यहाँ पर नहीं बता रहा। आप देख रहे होंगे मेरे पास यहाँ पर अदर में कोई डेटा नहीं बता रहा। पहले भी मेरे पास नाइन पॉइंट जी बी का iOS था, अभी भी उतने का उतना है, मतलब कि यहाँ पर स्टोरेज में आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं की गई है। और मेन चीज़ यहाँ पर अगर आपको बैटरी का इशू था तो बैटरी को भी यहाँ पर कोई सोल्यूशन, मतलब बैटरी में भी कोई आपको दिक्कत नहीं है। बैटरी आपकी अगर बैटरी की हेल्थ जाके देखेंगे आपको अभी भी हंड्रेड परसेंट की ही यहाँ पर मिलने वाली है। तो आप देखेंगे बैटरी परसेंट भी यहाँ पर आपको हंड्रेड जैसा था वैसा का वैसा ही है। यहाँ पर आपको क्या किया गया है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे लाइफ साइकिल को तो बैटरी में कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं की गई है। इसका चलने की जो स्मूथनेस है यहाँ पर कर दी गई है। मुझे थोड़े से यहाँ पर जो स्किन टोन है ये भी थोड़ी सी इंक्रीज लग रही है, और यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है इसका काफ़ी बेटर कर दिया गया। पहले से तो बेटर लग रहा है, पहले भी अच्छा था बट और यहाँ पर अभी स्मूथली यहाँ पर वर्क कर रहा है। आप देख रहे होंगे ये बहुत ही स्मूथली यहाँ पर वर्क कर रहा है। अगर मैं यहाँ पर यूँ वर्क करूँगा तो आप देख रहे होंगे कितना ईजिली यहाँ पर, मतलब ये स्मूथनेस यहाँ पर कर दिया गया है। तो ये चीज़ को यहाँ पर रेक्टिफिकेशन किया गया है। साथ में बैटरी परफॉर्मेंस को भी इंक्रीज किया गया है, स्टोरेज का मेन वहाँ पर सोल्यूशन दिया गया है। और मेन बात वहाँ पर अगर आपको, अगर आप वेब सर्फिंग या फिर बोल सकते हैं अगर आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं सफारी का, तो आपको ये डेफिनेटली update करना चाहिए। इससे आपके स्टोरेज का बग, बैटरी का इशू और आपका सिक्योरिटी का इशू यहाँ पर सोल्यूशन हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से इसको आपको अपडेट कर लेना चाहिए। कोई छोटा सा अपडेट है, two hundred eighty one M B का है, ज़्यादा कोई बड़ा अपडेट भी नहीं है, तो आपको ये अपडेट करना चाहिए। आप देखेंगे कितना स्मूथली यहाँ पर ये वर्क कर रहा है। तो इसकी वर्किंग की तो यहाँ पर बढ़ गई है, मुझे तो यहाँ पर ये अपडेट करना सही लगा। तो दोस्तों यही नया अपडेट था iOS 15.6 का, जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. और सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल ज़रूर Subscribe कर लेना और साथ में मैं नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि मैं जैसे नहीं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। तो thank you दोस्तों।